अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome back to my channel. I hope so you all are doing good and अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक हैं। और सादिया के एग्ज़ाम्स स्टार्ट हो गए, बहुत बिजी डेज़ जा रहे हैं। <laughs> मतलब एक दिन ऑल्टरनेट डेज़ पर हो रहे हैं एग्ज़ाम, बट एक दिन जो होता है ना वो सारा दिन प्रिपरेशन में चला जाता है। तो कुछ ज़्यादा मैं व्लॉग वगैरह बना नहीं पा रही हूँ। तो मैं आपके साथ ना आज भी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, क्योंकि रमज़ान आ रहा है। तो मैंने आप लोगों को बोला था कि मैं रमज़ान की अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो जी आज जो मैं शेयर करने वाली हूँ ना वो है थ्री डिफरेंट टाइप के ड्रिंक्स जो कि आप रमज़ान में बना सकते हैं। ऑब्वियसली अभी से इतनी ज़्यादा गर्मी महसूस हो रही है तो रमज़ान आने आने तक तो बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाएगी। तो मैंने सोचा क्यों ना ठंडी ठंडी सी ड्रिंक्स शेयर करी जाएँ और आप लोग उसको इंजॉय कर पाए रमज़ान में। और बहुत ही कम और बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ में बनाने वाली हूँ। ऑलमोस्ट उसमें जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं ना वो सभी रमज़ान में हमारे घर में मौजूद होते हैं, तो आपको कुछ भी बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इतनी ठंडक मिलेगी ना वो ड्रिंक पीने के बाद आपको रमज़ान में कि आप मुझे अपनी दुआओं में याद रखेंगे। <laughs> तो चलिए जी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो चलिए किचन में चलते हैं और फिर मैं आपको दिखाती हूँ वो तीन ड्रिंक्स मैंने किस तरह से बनाई हैं।
तो जी स्टार्ट करते हैं ड्रिंक नंबर वन से। ये मैं बना रही हूँ खजूर शेक, और जो खजूरें मतलब पूरे रमज़ान हमारे घर में आसानी से मौजूद होती हैं और इसके बिना तो इफ्तार ही नहीं होता, ठीक है। तो बचत फ्रेंडली कह सकते हैं आप इसको। जितने भी मैं शेक्स आपके साथ आज शेयर करने वाली हूँ। तो मैंने इसमें सात से आठ खजूरें ले ली, उनके सीड्स निकाल दिए हैं और मैंने ब्राउन शुगर का यूज़ करा है। आप चाहे तो आप वाइट शुगर या फिर शुगर फ्री का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए अब मैंने इसे ब्लेंड कर लिया है और आपको खजूर के ना चंक्स दिख रहे होंगे, तो वो आने बहुत ज़रूरी हैं। उससे ना बहुत मतलब जब आप शेक पियोगे और फिर वो खजूर के चंक्स मुंह में आएंगे ना तो वो बड़े टेस्टी लगते हैं। तो मैं इसे सर्व करने वाली हूँ तुखमीरा के साथ। तुखमीरा मैंने थोड़ी देर पहले इसको भिगो के रख दिया था पानी में और जब ये अच्छे से फूल गया तो इसको आप यूज़ कर सकते हैं। वैसे तो इसका कोई टेस्ट होता नहीं है, लेकिन जब भी हम इसे किसी तरह के शेक में या स्मूदी में यूज़ करते हैं ना तो वो उसके फ्लेवर को और भी ज़्यादा एनहांस कर देता है। And it's ready to serve. अब चलते हैं जी ड्रिंक नंबर टू की तरफ, जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्दी ड्रिंक है और बनानास तो आपको पूरे रमज़ान भर भर के मिलने वाले, ठीक है। तो इसमें मैंने तीन छोटे साइज़ के बनाना ले लिए हैं और सेम मैंने यहाँ पर ब्राउन शुगर का यूज़ करा है। आप वाइट शुगर या फिर शुगर फ्री का यूज़ कर सकते हैं। मैं इसमें थोड़ा सा मिल्क ऐड करूँगी क्योंकि इसको ना थोड़ा सा मतलब ब्लेंड होने में टाइम लगता है बनानास को, तो इस वजह से मैंने अभी थोड़ा सा दूध ऐड करा है। इसके बाद मैं और मिल्क ऐड कर दूँगी इसमें। तो यहाँ पर मैं तुखमीरा भी सेम टाइम पे ही ऐड कर रही हूँ बनाना शेक में और इसको मैं ब्लेंड कर लूँगी। ये देखें थोड़ा सा स्मूदी स्मूदी टाइप का आता है ये, और अगर आप इसमें ज़्यादा दूध ऐड करेंगे तो ये थोड़ा पतला हो जाएगा, लिक्विड ही हो जाएगा।
तो बस इसमें मैं तुखमीरा डाल दूँगी और ऊपर से ये पूरा मतलब बनाना का जो मैंने शेक बनाया है ये डाल दूँगी। और ये भी मतलब फुल ऑफ न्यूट्रिएंट्स, हेल्दी, मतलब आपको सारा टाइम एनर्जेटिक रखेगा ये ड्रिंक। और ऊपर से हल्का सा मैंने इसे गार्निश कर दिया, इट्स रेडी टू सर्व। तो अब बनाते हैं जी अपना लास्ट ड्रिंक, और ये है जी बहुत ही सिंपल बट सभी को पसंद आने वाला है, छोटों को, बड़ों को, बच्चों को, सबको पसंद आएगा ये ड्रिंक। तो मैंने इसमें आमंड और कैश्यूज़ ऐड कर दिए वन वन टेबल स्पून, और उसके साथ ब्राउन शुगर डाल दिए। अगेन आप वाइट शुगर या शुगर फ्री का यूज़ कर सकते हैं। और इसमें मैंने चॉकलेट सिरप डाल दिया है। अगर आपके पास चॉकलेट सिरप नहीं है तो आप डार्क चॉकलेट या फिर कोई सी भी चॉकलेट का यूज़ कर सकते हैं। फिर दूध डाल के मैं इसे अच्छी तरह से ब्लेंड कर लूँगी और इसकी जो प्रेजेंटेशन है ना वो थोड़ी सी यूनिक सी रखेंगे हम। और इसको मैं गार्निश करूँगी ग्लास को चॉकलेट सिरप से। अगर आप किसी भी खाने को अच्छी तरह से प्रेजेंट करेंगे ना तो वो लुक वाइज भी अच्छा लगता है और टेस्ट तो ऑब्वियसली वो डिपेंड करता है कि आपने कैसी रेसिपी बनाई है या आप किस तरह के कुक है, तो वो तो उस पर डिपेंड करता है। मुझे लगता है कि प्रेजेंटेशन मैटर करती है। तो मेरी बेटी ने भी सबसे पहले यही ग्लास सेलेक्ट करा था जिसमें मैंने भर भर के चॉकलेट सिरप लगाया था। तो यहाँ पर मैंने वो ड्रिंक डाल दिया है और थोड़ी सी आइस क्यूब डाल दिया और ऊपर से गार्निश कर दिया है चॉकलेट सिरप से, and it's ready to serve. तो देखा आपने कितने कम इंग्रेडिएंट्स के साथ इतने मज़े मज़े की ड्रिंक्स मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दी हैं। तो आप इनको रमज़ान में ज़रूर बना के पीजिएगा और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा, क्योंकि ये जो ड्रिंक है ना ये एकदम से ठंडी ठंडी सर्व करें आप, मेहमानों को सर्व करें, अपने घर वालों को सर्व करें, सबका दिल खुश हो जाएगा और सब बहुत सारी भर भर के दुआएं देने वाले हैं। और इंग्रेडिएंट्स बहुत ही मामूली और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स मैंने इसमें यूज़ करे। तो चलिए जी, मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। टिल then जी, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।